कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस वीटूब चनल पर दोस्तों आज जब आप लोगों के लिए वो लाए हूं डियाइडियो की तरफ से डिफेंस रिचर्ट डवलोप्मेंट और इसके तरफ से दोस्तों अगर आपने करके रखाए और आप जो है एक साल के अ जो है अगर दोस्तों आपने दो शाल का डिप्लोमा करके रखा तो आपके जो सेल्लेस मिलने वाली मिलने है है ऑठ हेजार पैचास रुपे इसके अलावा आपने एक साल ककी रखाए तो आपको गयाए कि आपको जो है आपकी जोईनिंग कब होगी तो जोईनिंग जो है आपकी एक अप्रेल को हो जाएगी इसके अलावा जो है आपका बारा मार्च और तेरा मार्च का जो है आपकी सिलेक्षन प्रोसीजर है selection procedure में आपका selection हो जाएगा दोस्तो अगर आपने ITI करके रखाए और आप एक साल के apprenticeship करना चाते तो आपके लिए एक अच्छा मोगा है दोस्तो आप सोच रहे हैं कि आपको बहुत सारे vacancy update देखने को मिलेगी तो दोस्तो ऐसा नहीं है आपको थोड़ी सी vacancy में हाथ पेर मारने पड़ेंगे वहाँ पर आप अपना हिसाब से training कर सकते हैं दोस्तो अगर आप चाहें तो आप जहां आपको 20 seat भी निकलिए तो वहाँ भी आपका selection हो सकता है या अगर आप चाहें तो 2000 seat भी अगर आपको निकलेगी तो वहाँ आपका selection नहीं होगा इसलिए दोस्तो आप ये मत सोचिए कि 2 seat है 20 seat है 50 seat है वहाँ आप form भरी है उसके हिसाफिए अगर आपका percentage अच्छा है आपके तैयारी अच्छी है तो आप वहाँ पर selection पा सकता है आईए देखते हैं कि कितनी कितनी seat है किस किस ब्रांच के लिए है तो दोस्तों आईए देखते है जैसा कि फीटर ब्रांच के लिए है चार पोस्ट है टर्नर के लिए है दो पोस्ट है मेकेनिस्ट के लिए तीन पोस्ट है ड्राफ्ट में के लिए 11 पोस्ट है टूल एंड डाया मेकर के लिए एक पोस्ट है, Injection Music के लिए है, अपको एक पोस्ट Welder केलिए जो है, आपका दो पोस्ट है, electronic mechanic के लिए आपको 6 पोस्ट है, Electrician के लिए 3 पोस्ट है, दोस्तों हमने देखा कि ये जो है कितनी कितनी वेकेंसी अपडेट आई है D.I.D.O की तरब से है दोस्तों कई लोग जो चाहते हैं कि आपको जो है रेलवे को छोड़ के रेलवे में ही जो है आपका ITI वालों का सबसे ज़्यादा अपरेंशिप निकलता है बट दोस्तों काफी लोग जो हैं वो चाहते हैं कि रेलवे में जो है उनको अपरेंशिप ना करना पड़े अगर आप चाहते हैं कि रेलवे में जो है आप अपरेंशिप ना करना पड़े तो आपके लिए जो है एफ अच्छा मोगा है D.I.D.O की तरब से Defense Research Development Organization जिसका जो काम है वो डिफेंस के छेत्र में है और यह एक गौर्मेंट कंपने दोस्तों अगर आप चाहें तो एक साल की ट्रेनिंग के बाद जो है अपना अच्छा रिस्पॉंस पा सकते हैं यहां से दोस्तों आगर हम बात करें कि आपको जो है सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है तो सिलेक्शन प्रोसीजर में कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों आपको जो है ऑनलाइन एप्लाई करना है एप्लाई करने का लिंक नीचे मिल जाएगा और नोटिफिकेशन का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां पर चेक कीजी वहां पर चेक करने के ब बहुत काम है वगिरा वगिरा बहुत सारी हमारे दिमाग में ठिंकिंग आती हैं और हम जो हैं इसके कारण लेट हो जाते हैं अगर आप डिप्लोमा कंप्लीट करके रखें तो आपको लिए अच्छा मौका है आफ ट्रेनिंग में फॉर्म भर सकते हैं भरने के बाद आपका सेलेक्शन होगा सेलेक्शन होने के बाद आपको एक अप्रेल से जॉइनिंग मिल जाएगी और इसके बाद अपनी अप्रेंट्शिप को पूरा कर सकते हैं दोस्तों अभी जो वैकेंसी आ रही है वो जो है आपको 20-50-100-200-500 इतने के अंदर ही देखने को मिले किया है तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्रेंट चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाए थैंक्यों फ्रेंड थैंक्स पर वाचिए